तो दोस्तो ठीक हो ना आप सब लावा अगनी 3 स्मार्टफून का इंडिया में प्राइस कितना होने वला है ये अभी तुरंत मेरे खुफिया सुत्रों से पता चला है अभी रात के 10 वजे हैं और 10 वजे ये खबर आया है और ये वीडियो सूट हो रहा है 11 वजे तो रात के 11 प्राइस कितना होने वला है वो तो इस स्मार्टफून का प्राइज आप लोगों को इंडिया में देखने को मिल जाएगा 27,495 उपे तो इतने प्राइस में ये स्मार्टफून इँडिया में लॉशे होने वला है 4 अक्टोबर को और अगर बाकी फीचर्ज की बात किरे तो तो इसमें आप लोग को MediaTek Dimensity 7300X का चिपसेट देखने को मिलेगा, यह चिपसेट काफी powerful है, मतलब इसमें आपको कोई भी दिक्कात तोगर देखने को नहीं मिलेगा, काफी powerful चिपसेट है, यह लेकिन हाँ प्राइस होंकि आप लोगों में से बहुत लोगों का मतलब भरोसा तूट गया होगा, आप लोग सोच रहे होंगे कि लावा अगनी 3 स्मार्फोन का प्राइस थोड़ा सा कम होने वला है, बट इसका प्राइस आप लोगो थोड़ा ज्यादा देखने को मिल जाता है, मतलब लावा अगनी 2 के मुकाबले बहुत ज्यादा अब्रेट है, बट इसमार्फोन में भी आप लोगो बहुत ज्यादा डिफरेंट्स देखने को मिल जाता है, मतलब लावागने 2 में आप लोग को उतना कुछ फीचर्स हो करें देखने को नहीं मिलते थे बट इसमें आप लोग को action button देखने को मिल जागा पीछे के side में display देखने को मिलेगा 50MP का Sony का sensor वाला camera होने वाला वो भी triple camera setup आप लोग को देखने को मिल जाएगा OIS भी होने वाला है तो features हो करें आप लोग को इसमें भर भर के देखने को मिलेंगे इसलिए इसका price 27,499 रुपए है अभी ये box price है या फिर बॉक्स में जो extra लिखा होता है price box price तो box price है या फिर original price है ये अभी confirm नहीं हुआ है बट मेरे खुफिया सुतरों से मुझे अभी पता चला है कि इस smartphone का price होने वाला है 27,499 रुपए है उसके अलावा आप लोग को curved display देखने को मिल जाएगा Bluetooth फ्री experience देखने को मिलेगा मतलब कोई भी एड़ वगर आप लोग को इस smartphone में देखने को नहीं मिलेंगे stock Android पे ये smartphone रन करने वाला है और इसमें आप लोग को बैटरी में भी काफी बड़ा अपडेट देखने को मिलेगा मतलब बैटरी इसका थोड़ा बड़ा होने वाला है सायद 6000 एमेस तक आप लोग को देखने को मिल सकता है बड़ अभी confirm नहीं है जैसे ही होता है मैं आप लोग को ऐसे ही वीडियो बना करके बता दूँगा 4 October को launch हो रहा है 27,499 रुपर पराइस है और बाकी का features मैंने आप लोग को बता दिया तो इसके बारे में और भी कुछ पता चलते हैं तो मैं आप लोग को ऐसे ही वीडियो बना करके बता दूँगा तो वीडियो को लाइक और चनल को सब्सक्राइब कर देने वीडियो देखने के लिए धन्यवाद